हेलो फ्रेंड्स, आसी इस्टिचिंग में आपका स्वागत है, आज मैं ये कपड़े के छोटे छोटे टुक्रे से बहुत ही असान तरीके से डोरी और लटकन बनाना बताऊंगी वीडीयो श्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक रिक्वेष्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाग्त जरू करिएगा तो चलिए विडियो उस्टार्ट करते हैं यह देखिए यह जो थ्भासा चौड़ा पीस है इसका मैं लटकन बनाऊंगी ऐसे यह four piece है चौड़ा वाला यह छोटा-छोटा है और यह जो पतला-पतला और लंबा-लंबा है, इसको मैं डोरी बनाऊंगी तो सबसे पहले यह जितना टुकडा है इसमें उसको हम जॉइंट करके और एक कर लेंगे यहां से हम जॉइंट कर लेंगे और फिर एक जॉइंट हम यहां लगा लेंगे और फिर एक और जॉइंट हम यहां लगा लेंगे यह देखिए यहां मैं ज्वाइंट लगा ली हूँ यहां भी और यहां भी मैं यह त्यार कर ली हूँ एक पीस हो गया है यह इसकी चोडाई मैं आपको बता दे रही हूँ यह जो मैं कपड़ा ली हूँ इसकी चोडाई कितनी है 1.5 इंच उससे थोड़ा सा कम ही है अब यह जो उल्टा वाला साइड है इसको हम ऐसे उपर रखेंगे और ऐसे फोल्ड करके ऐसे और यहां हमको सिलाई लगा लेना है यहां पतली डोरी चाहिए तो एकदम हलका सा हम इधर कपड़ा छोड़ेंगे और थोड़ा सा अगर मोटा चाहिए तो हलका सा और इधर हम बढ़ा लेंगे और यहां से हम पूरी लंबाई में सिलाई लगा लेंगे एक सिलाई लगाने के बाद एक और सिलाई हम लगा लेंगे दो सिलाई लगा लेंगे यहां मैं दो सिलाई लगा ली हूँ अब किनारे जो ये अश्टा कपड़ा बचा है अगर ये कपड़ा ज्यादा बच रहा है तो उसको हम हलका सा कटिंग करके निकाल देंगे और अगर कम है तो फिर वैसे ही छोड़ देंगे इसमें जो एश्टा कपड़ा था उसको मैं कटिंग करके निकाल ली हूँ अब देखिए अब हम एक बड़ी वाली सुई लेंगे और इसमें फोर लेयर में धागा डाली हूँ थोड़ सा ही मोटा हो जाएगा और लास्ट में हम एक नौट लगा ली हूँ अब इसके अंदर से हम सुई को ऐसे डालेंगे यहां अंदर से वन लेयर उपर कपड़ा जो है उसको पकड़ेंगे दोनों को एक साथ नहीं पकड़ना है सिर्फ एक कपड़े को उपर वाले कपड़े को पकड़ना है और फिर ऐसे हम यहां एक नौट लगा लेंगे ऐसे एक नौट लगा लेना है और फिर सुई का यह जो पीछे वाला साइड है इसको हम अंदर डाल के ऐसे और कपड़े को ऐसे नीचे सरकाते जाएंगे ऐसे यह देखिए ऐसे सुई को मैं बाहा निकाल ले हूँ और यहां देखिए यहां मैं कपड़े को ऐसे खीचूंगी ऐसे यहां से अब इसको खीच के और नौट को अंदर ले जाएंगे जब नौट अंदर चला जाएगा तो अपने आप कपड़ा सरकने लगेगा यह देखिए यह नौट अंदर चला गया है अब हम इसको कपड़े को ऐसे सरकाते जाएंगे और यहां से ऐसे हलका हलका हम ऐसे जाएंगे अब यह डोरी बन गया है अब हम लटकन को कैसे बनाएंगे यह देखिए यह जो मैं कपड़ा ली हूँ ऐसे rectangle पिस में है इसको हम ऐसे एक बार फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद यहां हम बीच center में इसको रखेंगे एकदम center में इसको रखना है और center में रखके इसको हम ऐसे फिर से एक बार हम फोल्ड कर लेंगे और fold करने के बाद हम यहां से लेकर और यहां ऐसे corner में ही सिलाई लगा लेना है यहां से start करना है और यहां corner में निकाल लेना है उसको यहां मैं तिर्षे में सिलाई लगा ले हूँ अब यह जो extra कपड़ा है उसको हम cutting कर लेंगे ऐसे इसको cutting कर लेंगे और cutting करने के बाद इसको हम ऐसे सीधा कर लेंगे यह देखिए ऐसे यह लटकन बन गया है इसको भी सीधा कर ले रहा है ऐसे देखिए डोरी और लटकन दोनों ही रेडी हो गया है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लैक जरू करिएगा वीडियो देखने के लिए थैंक यू